ओके तो भाई लोग leo hidden details का पार्ट वन और पार्ट टू के बाद अब ये पार्ट थ्री वीडियो आपके सामने हाजिर है। आज के इस वीडियो में हम पार्थिवन का alter ego, crown of thrones, Abraham और आइजैक का रेफरेंस, ऐसे बहुत सारे स्पेशल डिटेल्स के बारे में बात करने वाले हैं, जिसे कि हम फिर से लियो देखते समय नोटिस किए थे। पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम ये कहना चाहेंगे कि भाई जो कोई भी इसका पार्ट वन और पार्ट टू अभी तक नहीं देखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, बाद में जाकर उसे देख सकते हो, ताकि आपके मन में लियो को लेकर कोई डाउट ना रहे। ठीक है, तो चलो भाई अब देरी किस बात की, जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले अल्टर ईगो। ओके तो भाई लोग इसमें डायरेक्टर हमें हीरो का डबल रोल नहीं, हीरो का डबल लाइफ दिखाया है। बोले तो हीरो दो लाइफ जी रहा है और उसका एक अल्टर ईगो भी है। जैसे कि पीटर पार्कर असल में स्पाइडरमैन है, पर वो स्पाइडरमैन बनकर नहीं, पीटर पार्कर बनकर रह रहा है। मतलब पीटर पार्कर का अल्टर ईगो स्पाइडरमैन है और जहाँ पीटर पार्कर से काम नहीं बनता तो उसका अल्टर ईगो स्पाइडरमैन वहाँ प्रकट हो जाता है। वैसे यहाँ पार्थिवन का अल्टर ईगो लियो है, जहाँ तक पार्थिवन संभाल पाता है संभालता है, नहीं तो लियो आ जाता है उसका सेकंड सेल्फ। मतलब ये जी तो रहा है पार्थिवन का लाइफ, पर इसका एक अल्टर ईगो भी है लियो, और इसका हिंट हमें डायरेक्टर ना रेडी सॉन्ग का पोस्टर में ही दे दिए थे, अल्टर ईगो लियो। मतलब ये लियो पार्थिवन का अल्टर ईगो है। अब हमारा लियो का फर्स्ट लुक डिकोड वाला वीडियो देखे हो तो आपको पहले से पता होगा, पर उतना ही नहीं, अब इसका हिंट हमें डायरेक्टर मूवी में भी कई जगह दिखाए हैं। जैसे कि एंटोनी से पार्थिवन बोलता है कि नहीं सर मैं सिगरेट नहीं पीता, मुझे सिगरेट की स्मेल से भी प्रॉब्लम है। पर स्टार्टिंग के हाइना सीन में ही उसे मुंह में सिगरेट लिए हुए दिखाते हैं। हाँ पता है वो बम फोड़ने के लिए ही था, पर सिगरेट ही क्यों, कुछ और भी तो दिखा सकते थे, क्यों नहीं दिखाए? क्योंकि भाई अल्टर ईगो का रेफरेंस देना था। फिर आगे कोर्ट से निकलने के बाद पार्थिवन मीडिया से चुपता है, ये तो हम सबने नोटिस किया ही है। पर इससे भी पहले हाइना सीक्वेंस के बाद जब मीडिया वाले पार्थिवन को ढूंढते हैं तो तभी वो उनके सामने नहीं आता, चुपके से साइड से निकल जाता है। और हमें बताया जाता है कि पार्थिवन उसका वाइफ के डर से कर रहा है, पर नहीं भाई वो वाइफ के डर से नहीं, अपना अल्टर ईगो की पहचान को छुपाए रखने के लिए करता है। पर क्या करे, हमेशा तो छुपा के नहीं रख सकता ना भाई। इसीलिए जब वो कॉफी शॉप वाला कांड होता है तो पार्थिवन का अल्टर ईगो और उसका अल्टर ईगो की पहचान भी बाहर आ जाता है। पहले अगर अल्टर ईगो की देखे तो जब से उसका सेकंड सेल्फ लियो एक बार बाहर आ जाता है तो उसके बाद उसे कभी भी एक बार पार्थिवन बुलाने से वो नहीं सुनता। आप ये सीन में देख लो, ये सीन में देख लो
पार्थिबन, पार्थिबन।
और ये सीन में भी देख लो।
पार्थिबन, पार्थिबन।
इसके बाद कभी भी एक बार पार्थिवन बुलाने से ये नहीं सुनता, क्योंकि पार्थिवन और अब ये रहा नहीं। उस कांड के बाद उसका सेकंड सेल्फ लियो बाहर आ चुका है, इसीलिए ये नाम से बुलाने से इसे ऐसा लगता है जैसे कि किसी और को बुलाया जा रहा हो। फिर अब अगर पहचान की देखे तो जब इस कांड के बाद पार्थिवन कोर्ट से निकलते टाइम उसका फोटो मीडिया वालों को मिल जाता है और पार्थिवन का अल्टर ईगो लियो का पता सबको चल जाता है तो इसके बाद देखना लियो कितना अनकंफर्टेबल हो जाता है, छोटे छोटे साउंड से डर जाता है और I am scared song भी आता है। क्यों? अगर ये सिर्फ पार्थिबन है तो मीडिया वालों को इसका फोटो मिलने से या सारा जमाना को इसके बारे में पता चलने से इसे क्या फर्क पड़ता है? इसे तो बिंदास रहना चाहिए, लोग इसे हीरो मान रहे हैं, तो ये घबरा क्यों रहा है? क्योंकि भाई ये चेहरे के पीछे एक और लाइफ भी छुपा है, बोले तो इसका एक अल्टर ईगो भी है जिसके बारे में सबको पता चलते ही दुनिया के लोग इसके पीछे पड़ जाएंगे, इसीलिए ये घबरा जाता है और मीडिया से बचने की कोशिश कर रहा होता है ताकि दोबारा उसका अल्टर ईगो और बाहर आ नहीं पाए। ठीक वैसे जैसे ब्रूस बैनर, ब्रूस बैनर जैसे अपने अंदर पहले हल्क को रोक रहा था ताकि वो बाहर आकर सब कुछ गड़बड़ ना कर दे, कुछ वैसे ही। पर जब वो फोटो क्लिक करने वाला बंदा आता है तो पार्थिबन भी समझ जाता है कि और कुछ हो नहीं सकता, एक बार तो और उसे बाहर लाना ही पड़ेगा, इसीलिए वो उसके फोटो क्लिक करने के तुरंत बाद से ही देखना हथियार बनाना स्टार्ट कर देता है। तो सोचो वो अगर पार्थिबन होता तो क्या कोई उसका सिर्फ फोटो खींचने से ही इतना सारा हथियार बनाना स्टार्ट कर देता? नहीं ना। इसका मतलब हमें स्टार्टिंग से ही हिंट दिया जा रहा था कि पार्थिबन कुछ तो छुपा रहा है और वो कोई और नहीं है या कुछ भोला नहीं है, बस नाटक कर रहा है। और हम सब जानते हैं एक सोया हुआ इंसान को जगाया जा सकता है, पर जो सोने की नाटक कर रहा है भाई उसे नींद से उठा के दिखाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो सोया नहीं है भाई, बस नाटक कर रहा है, जैसे कि पार्थिबन। पर तब हम ये सब समझ नहीं पाते, मूवी खत्म होने के बाद जाके हम सब समझ पाते हैं कि डायरेक्टर में पार्थिबन का अल्टर ईगो की हिंट दे रहे थे। वैसे lokesh kanagaraj ये पहली बार नहीं कर रहे, इससे पहले भी वो ऐसा कर चुके हैं। मास्टर का ऑडियो लॉन्च पोस्टर में आप अगर देखोगे तो ऐसे ही अल्टर ईगो का एक बुक हमें देखने मिल जाता है और उसमें डायरेक्टर कैसे अल्टर ईगो का यूज किया है, आप अगर जानना चाहते हो तो आप बाद में जाकर हमारा मास्टर हिडन डिटेल्स वाला वीडियो देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अच्छा, पार्थिबन का फोटो मीडिया में छपने के बाद जैसे एक बंदा तेलंगाना से आ गया, एक बंदा मुंबई से आ गया, वैसे आगे रोलेक्स का भी कोई बंदा इसके पीछे आ सकता है क्या, अगर रोलेक्स पहले से लियो को जानता हो? क्योंकि लास्ट टाइम रोलेक्स को मुंबई में ही देखा गया था, तो क्या पता वो भी ये खबर देखा हो, जैसे कि मुंबई में ये देखा था, पता नहीं। नेक्स्ट टाइटल, देखो आमतौर पर हर मूवी का टाइटल स्टार्टिंग में ही आता है या स्टार्टिंग का आधा घंटा के अंदर आ जाता है, पर इस मूवी का टाइटल इंटरवल में जाके आया, जो दर्शा रहा था कि अब जाके लियो का चैप्टर ओपन होने वाला है। और सच में वही होता है, इंटरवल से पहले तक कोई भी पार्थिबन को लियो नहीं बुलाता, इंटरवल के बाद जाके एंटोनी ये कॉफी शॉप में आता है और लियो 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 वाला खेल स्टार्ट होता है। और हाँ, इस टाइटल में हमें पहले चॉकलेट का रैपर ओपन होते हुए दिखाया जाता है, उसके बाद उसमें ब्लड लगता है, मतलब ये सिग्निफाई कर रहा था कि लियो की या कहे पार्थिबन की जो स्वीट साइड सबने अभी तक देखा है उसका ब्लडी साइड भी बाहर आने वाला है, और वही होता है। लेकिन सत्या तो उस ब्लडी साइड को पूरी तरह देख नहीं पाती, उसे सिर्फ उसका एक झलक ही मिलता है, पर सिद्धू वो ब्लडी साइड को क्लाइमैक्स में पूरा देख पाता है जब वन लास्ट टाइम के लिए पार्थिबन लियो बन जाता है, पूरी तरह लियो। बीस बाईस साल के बाद भाई वो अपना पूरा बॉडी लैंग्वेज चेंज कर लेता है, वैसे ही स्मोकिंग करता है, ईगल से बात करता है और वो कड़ा भी पहनता है। ये कड़ा भाई इसका डिटेल को आप मिस मत करना इस वीडियो में, नहीं तो अगला वीडियो में इसके बारे में हम जरूर बताएंगे। ठीक है, हमारा स्वीट टाइप का पार्थिबन यहाँ पूरी तरह से ब्लडी में बदल जाता है और इसका हिंट भी हमें इंटरवल में ही मिल जाता है। नेक्स्ट, इंटरवल के बाद पार्थिबन जैसे चॉकलेट टेस्ट करता है, क्लाइमैक्स का सीन में भी पार्थिबन ठीक वैसे ही ब्लड टेस्ट करता है। इसका मतलब ये पार्थिवन का स्टाइल नहीं है भाई, ये लियो का स्टाइल है। क्या पास्ट में भी वो लोगों को मारने के बाद ऐसे ही उनका ब्लड टेस्ट करता था और ब्लडी स्वीट बोलता था? पता नहीं भाई, पर इसका हिंट हमें टीजर में भी दिखाया गया था, हम सबने देखा है। जो भी है, लियो का पास्ट बहुत भयंकर है भाई। और लास्ट में इसका एक छोटा सा हिंट हमें डायरेक्टर दे भी दिए है भाई, इसे कहते हैं डिटेल्स। बस टीज करके छोड़ दो और सोचने का काम ऑडियंस को दे दो। नेक्स्ट, अब आपने देखा होगा लियो के अंदर कुछ जगह पर क्रिश्चियन धर्म का रेफरेंस दिया गया है, जैसे कि एंटोनी का सीन ले लो, उनका लॉकेट को नोटिस कर लो, है ना। ऐसे ही कॉफी शॉप वाला सीन में भी जब एंटोनी पार्थिवन के पास आता है तो यहाँ हमें पार्थिवन के सर के ऊपर crown of thrones को दिखाया जाता है, जिसे कि सिंबल ऑफ पेन या गए दुख दर्द और पीड़ा का भी प्रतीक माना जाता है। पर इसे पार्थिवन के सर पे ही क्यों दिखाया गया? क्योंकि भाई ये जीसस क्राइस्ट के रेफरेंस था। जीसस क्राइस्ट के बारे में तो आप जानते होंगे, उन्हें लोग यहूदियों का राजा या बोले किंग ऑफ the Jews भी मानते थे। पर रोमन सोल्जर ये मानने को तैयार नहीं थे और उनका मजाक उड़ा के उन्हें कांटे वाला मुकुट भी पहनाए थे। और ठीक अभी यहाँ लियो में भी कुछ वैसा ही हो रहा है। पार्थिवन खुद को पार्थिवन बता रहा है तो एंटोनी ये मानने को तैयार नहीं है। और वो नो अल्कोहल बोलने पर कैसा हंसता है ये भी आपने देखा होगा, क्योंकि वो ये हजम ही नहीं कर पा रहा होता है कि जो बंदा दिन रात शराब में डूबा रहता था वो कैसे शरीफ बन गया। इसे सिंबलिक तरीके से देखे तो जैसे रोमन सोल्जर को हजम नहीं हो रहा था कि एक आम आदमी जीसस क्राइस्ट कैसे यहूदियों का मसीहा बन सकता है, ठीक वैसे ही वहाँ वो लोग crown of thrones पहना के जीसस के मजाक उड़ाते हैं, तो यहाँ पार्थिवन के ऊपर ये सिंबल दिखाने के बाद एंटोनी उसका मजाक उड़ाता है। वहाँ रोमन सोल्जर जालिम थे और यहाँ एंटोनी, इसीलिए एंटोनी के पीछे देखना एंजल विंग भी दिख रहा है। अब वैसे तो एंजल विंग साइन को सुख और शांति का प्रतीक भी माना जाता है, पर उसका एक और मतलब भी निकलता है और वो है डेविल। लूसीफर को भी डेविल माना जाता है, तो उसके पीछे भी ऐसे विंग आपने देखा होगा। मतलब मेकर्स यहाँ इस विंग एंटोनी को डेविल दिखाने के लिए यूज किया है, जैसे कि वो रोमन सोल्जर। और पार्थिवन का तो आपको पता है, हम बता चुके हैं, ये दोनों ही लास्ट तक हार नहीं मानते, ना जीसस क्राइस्ट और ना ही लियो, और एक ही बात पे अड़े रहते हैं। क्या बवाल सा डिटेल्स था ना, मैं पता था ये आपने मिस कर दिया होगा, पर कोई नहीं, आपका फिल्मी भाई है तो फिर आपको चिंता करने की क्या जरूरत। वैसे इस बात पर चर्चा कर ही रहे हैं तो हम वो ह्यूमन सेक्रीफाइस के बारे में भी देख लेते हैं। फ्लैशबैक सीन में एंटोनी अपना बेटा या बेटी को बलि देने जा रहा था पर दे नहीं पाता, और ऐसा ही एक कहानी शायद बाइबल में भी है जिसमें लिखा है कि अब्राहम नाम का एक व्यक्ति को ऊपर से आदेश मिलने पर वो अपना बेटा आइजक को बलि देने जा रहा था पर दे नहीं पाता, शायद भगवान उसे रोक लेते हैं। और इसमें भी हमें ऐसा ही कुछ देखने मिल रहा है। एंटोनी को फादर जैसा दिखने वाला वो बंदा कुंडली दिखाता है तो एंटोनी अपना बेटा या बेटी को सेक्रीफाइस करने जा रहा था, पर यहाँ भी काम नहीं बन पाता। तो क्या ये भी उसका रेफरेंस ही था? भाई क्रिश्चियन रिलीजन के बारे में हमें ज्यादा पता नहीं है, इसलिए आपको इसके बारे में पता हो तो हमें कमेंट करके बताओ, और कहीं भूल चूक हो गई हो तो भाई हमें माफ कर दीजिए। हम किसी के भी भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं चाहते, हम तो बस मूवीज के रिलेटेड डिटेल्स और रेफरेंस को डिकोड करना चाहते हैं। हाँ, पर भले ही हमें उन सब के बारे में उतना पता नहीं है, लेकिन इतना तो पता है कि क्रिश्चियन लोग मृत शरीर को जलाते नहीं, दफनाते हैं। पर यहाँ एंटोनी का डेड बॉडी को जलाया क्यों गया है, इसके बारे में हमें कुछ समझ नहीं आया। इसके पीछे भी कोई कारण हो सकता है क्या? ये बात को जानने के लिए हमारा लियो का पिछला वीडियोस में भी कुछ फिल्मी भाई लोग कमेंट किए थे। भाई हमें तो पता नहीं है, आप में से किसी को इसके बारे में खबर हो तो भाई कमेंट करके बता दो, सबको आंसर मिल जाएगा।
नेक्स्ट ये सीन पर पार्थिवन बोलता है,
मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कौन गोली चलाता है कौन मरता है, जाओ सो जाओ।
क्योंकि ठीक इसके पहले ही उसे उसका बीवी और बेटा भी डाउट करने लगे थे, तो वो गुस्से में ऐसा बोल दिया। सोचा कुछ भाई लोग इसे भी मिस कर दिए होंगे इसलिए बता दिया। अब अगला फ्लैशबैक। फ्लैशबैक में कुछ तो लोचा होने वाला है, ये तो हंड्रेड परसेंट पक्का है। डायरेक्टर खुद ये बात बोल दिए है और मेकर्स वो डिलीटेड हृदय राज का सीन भी रिलीज कर दिए है, जहाँ वो ये बता रहा है कि वो अपना पर्सपेक्टिव से ये फ्लैशबैक सुना रहा था और वो ये सीन इसलिए रिलीज कर दिए क्योंकि कुछ फिल्मी भाई बोल रहे थे कि कुछ ऑडियंस को फ्लैशबैक पसंद नहीं आया, इसलिए मेकर्स अब ये नाटक कर रहे हैं। पर नहीं भाई, वो पहले से ये प्लान बनाए थे स्टार्टिंग से ही। देखो पार्थिवन जानता था जब तक उसका पापा और चाचा जिंदा है वो एक ना एक दिन जरूर लियो को ढूंढते हुए इसके पास आ जाएंगे, इसीलिए ये पहले से एक प्लान रेडी कर लिया था ताकि बाद में अपना पापा और चाचा ना सही पर अपने फैमिली वालों को, अपने साथ में रहने वालों को यकीन दिला सके कि वो लियो नहीं है, पार्थिवन ही है। इसीलिए देखना पार्थिवन की फोटो मीडिया वालों को मिलते ही हमें शिमला वाला और सेलम वाला सीन भी दिखाया जाता है इनका प्रिपरेशन के बारे में बताने के लिए, क्योंकि पहले से पार्थिवन इन लोगों को बोल दिया होगा कि जब भी मेरा चेहरा मीडिया में आ जाए समझ जाना मेरे बारे में जानने के लिए कुछ लोग तुम्हारे पास आने वाले हैं, तो उस टाइम के लिए तैयार हो जाना। और वही होता है, पार्थिवन का फोटो मीडिया वालों को मिलते ही ये लोग तैयार हो जाते हैं। जब सत्या और जोशी पार्थिवन का सच जानने के लिए निकलते हैं तो ये दोनों शुरू हो जाते हैं। हृदयराज जोशी को लियो का आधा सच कहानी बताता है, जैसे कि लियो कैसा था, कैसे उनका फैक्ट्री को जलाया था, जिससे कि जोशी भी सच मानने लगता है क्योंकि उसने भी वो सब पेपर में देखा था और एंटोनी से सुना था। और जब जोशी हृदयराज के कहानी को सच मानने लगा तब हृदयराज वो गोली वाला झूठ में तड़का लगा के जोशी को परोस दिया, तो जोशी भी हृदयराज के जाल में फंस गया, क्योंकि इसी वक्त के लिए, इसी झूठ के लिए जोशी को यकीन दिलाने के लिए ही डायरेक्टर स्टार्टिंग से ही सीन बनाते हुए आ रहे थे और पार्थिवन को शर्टलेस दिखाते हुए आ रहे थे स्टार्टिंग से ही। भाई अगर पार्थिवन को पास्ट में गोली लगा होगा तो निशान तो बॉडी में जरूर होगा ना भाई। जोशी भी बहुत बार पार्थिवन को शर्ट के बिना देखा है, उसके बॉडी में वो निशान नहीं है, तो वो मान जाता है कि पार्थिवन लियो नहीं है और हृदयराज का मिशन सक्सेस। और वो भाई साहब का तो हम क्या ही बताए भाई, वो बिना कहानी सुनाई कुछ फोटो दिखाकर ही सक्सेस हो जाते हैं और ये दोनों ही उल्लू बन जाते हैं। अब ये सब देखने के बाद आप ही बताओ, क्या ये सब अभी बनी बनाई हुई प्लान लगती है? नहीं भाई, मेकर्स का पहले से ही ये प्लान था। वैसे हृदयराज ने क्या क्या झूठ बोला है और क्या क्या सच अभी तक पता नहीं चला। जो भी हो शायद वो बलि देने वाला पार्ट झूठ नहीं होगा, क्योंकि प्रेजेंट में एंटोनी भी ये बात बोल रहा है और उसका अड्डा में भी ये टेबल दिख रहा है। भले ही पास्ट में हृदयराज के पर्सपेक्टिव में फ्लैशबैक देखते टाइम हमें ये टेबल देखने ना मिले, पर अब प्रेजेंट में ये टेबल देखने मिल रहा है। इसका मतलब एंटोनी तब से अभी तक कईयों को निपटा चुका है। अब अगला हेरोल्ड का डबल रोल। अरे नहीं यार, वो बताने लगेंगे तो ये वीडियो भी काफी लंबी हो जाएगा और वैसे भी अभी वीडियो के अंदर और भी कुछ डिटेल्स बाकी है, तो हम उन सब डिटेल्स को भी इसका अगला पार्ट में कवर कर लेंगे। आज के लिए इतना रहने देते हैं। अब अगर आपने भी ऐसा कुछ लियो मूवी के अंदर नोटिस किया है तो हमें कमेंट करके बताओ, हम उसे अगला वीडियो में ऐड करके बाकी सारे फिल्मी भाइयों तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो बस आज के इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। अगर आपका ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब कर लो।